गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग स्टूडन्ट, आज हम न्यू चाप्टर, न्यू शब्द देखने जा रहे हैं, उसका नाम है गुड, पहले देखेंगे गुड कैसे लिखना है, गुड से आता है गनपती, आपको यहाँ पे ट्रॉइंग में दिखाए दे रहा है, ग उसके बाद उससे आने वाले शब्द हम देखेंगे, यहाँ पे दिखर आये आपको सबको, ग से गनपती, क्या आएगा? ग से गनपती, यह ट्रॉइंग में दिखाए दे रहा है, और यहाँ पे पूरा शब्द है, गनपती, यहाँ पे वैलांटी है, देखो, यहाँ पे ग कैसे लिखते हैं वो पहले हम देखेंगे देखो पहले यह उल्टा 6 है ठीक है उसके बाद एक लाइन खिचनी है और उसके उपर एक लाइन इससे ऐसे बन जाता है आपका ग यहाँ उपर है ग यह ऐसे है आपको शब्द तैयार कर ना है, देखो अपसे और जब भी लिखते हो दोनु लाइन को टच करना है और उपर एक लाइन खिचनी है इससे तैयार हो जाता है आपका ग से गनपती यह वापिस से मैं दिखा रहा हूँ देखो पहले उसके बाद लाइन तो इससे बता चलेगा आपको ग से गनपती तो ऐसे शब्द आपको कंटिन्यू प्रैक्टिस के लिए कम से कम पाच लाइन लिखने है देखो सबको देखाई दे रहा है गनपती ग कैसे निकालना है समझ में आ रहा है देखो नीचे वन मोर टाइम उसके बाद लाइन सबको समझ में आ रहा है तो इसे डेली प्रैक्टिस करने के बाद ही है आपको ग निकालने आएगा देखो ग से क्या आता है ग न प ती ग न पती यहाँ पे लिका हुआ है ग उसके बाद यह ड्रोइंग दिकाई दे रहा है आपको गनपती का और उसके बाद गनपती समझ में आ रहा है तो गनपती यहाँ पे हमने यह शब्द ड्रोग किया है वापिस देखो एक लाइन में मैं शब्दों वापिस लिख रहा हूँ कैसे लिख रहा हूँ देखो वैसे आपको प्रैक्टिस करनी है पहले उसके बाद एक लाइन किछनी है स्ट्रेट लाइन और उसके बाद एक उपर लाइन एक पूरी लाइन लिख की दिखाता हूं आपको तो ऐसे ही आपके नोटबुक में आपको डेली प्रैक्टिस करनी है और उसके बाद आपको गलिखने आएगा और इससे हमें अभी देखना है न्यू शब्द देखो यहाँ पे वापिस से इस नोटबुक में निकाला हुआ है ग ग ग ग ग और उसके बाद उसकी पिक्चर गनपती की है वापे ऐसे आपको क्या करना है आपके नोटबुक में ग अभी मैं शब्द लिखने वाला हूँ और उसमें से आपको ग को ढुनना है इसमें देखो आपको दिखाई दे रहा है यह शब्द इसमें देखो ग कहाँ पर है तो उसको क्या करना है आपको नीचे उसके अंडरलाइंग करनी है ग समझ में आ रहा है उसके बाद नेक्स शब्द है ग व त देखो यह गवत उसके नीचे आपको ग के अंडरलाइंग करनी है ठीक है ऐसे बहुत से शब्द आपके पास होंगे तो ऐसे शब्द ग से आने वाले शब्द आपको लिखना है और उसके बाद उसमें ग कहा पे है ढूनना है मतलब प्रैक्टिस हो जाएगी और उसके बाद आपको ग आक्षर की उलक उलक महीत है ना उलक उलक तुम्हाला होंगे ठीक है माराटे में दे मन्तुए आपको आक्षरांची ओल ग कसा है तुम्हाला समझल पाईजे इतो बगा ग वत इतो काय केले ग या आक्षरा खाली काय केले ले रेश ओडले ले इतो बगा गाजर ग या शब्दा खाली काय केले ले लाइन मार लेले मन्जे गाजर तेरी नंतर फुडला शब्दा है बगा मिली तो ये ग र म मला सांगारे ग र म गरम काय काय आसते चाहा अपला गरम आसतो इक नी तो या मदे बगा पहला आक्षरा है ग र म मन्जे ग आक्षरा ची इत वोड़क करून दिले ले आए तेरी खाली बगा नवीन शब्द लित्वे में ल ग ब ग दिस्थे चाहर वान्ना तर त्यान अंतर आता तुमाल काय कराय जाय आतला ग शब्द शोदाईचा आहे बगा इत कुटाईद आको मला जरा ग शब्द अंतेजा काली काय कराय चे रे शोड़े चे हाशी ग हाँ बगा दूनी शब्द आहे तकाय तक पुडिल शब्द आहे न ग र चला तुम्हे उलकाय जाय आतला ग शब्द उलका बगू बगा पहला काय न तेजान अंतर काय ते ग खाली काय कराय चे रे शोड़ाय चे अंजी तुम्हाला समझेल ग कसा आहे ते तर आशा प्रकारे आपन ग पसुने नारे शब्द इत बगिटलेले आहेत तर आज आपन काय बगत हो तो ग शब्द कसा काड़ाय चाय अक्षरांची ओलक आनि त्याच बरोबर ग कसा काड़ आपन भगतल होद ठीक है परते तर वागतलै पधाजल आसा था पाजर चेलाशल में पिब्द गषल काई कर ले रे शोड़ले ले आहे मंन तर गवत बगलन ठीट या उलता पकार डुम्हार मं नारेच बठ अलनलै dice चलीकर में गर कुटा आये गर के नीचे वापिस से हमने अंडरलाइन किया है और उसके बाद आता है नगर नगर मतलब यह जो अपना सिटी लेवल रहता है उसमें से नगर तो यहापे गर के नीचे हमने क्या किया है एक लाइन मंजे रेश ओडलेली आए गाजर, गवत, गरम, लगबग, आनी नगर तो आज आपन कुणता शब्द बगिटलेला है ग पसुन गनपती तो आशा प्रकारे तुम्हें सरवानी काई कराई चाहे ग हाशब्द लेएला शिकाई चाहे आनी घरा मदे यहा गची प्रेक्टिस कराई चाहे आनी आपली नोटबूक मदे होमवर्ग होमवर्ग महनून गची पसुन यनारे शब्द लेए चाहे समझते सरवान्ना, पहला काई कराई चाहे? ग अक्षर कमी तकमी पाच वड़ा लाई जाए आनि त्या नंतर ग पाशोन यनारे शब्द लाई जाए मझे तुम्हाला ग ची प्रैक्टिस होन जाईल आनि ग तुम्हाला काडता ये इल त्या साथी इत खली दिलेले शब्द आहे त्ये देखिल तुम्ही लिउन काड़ा तुम्हाला नोटबुक मदे एक शब्द पाच वड़ाल्या त्या मोले तमची प्रैक्टिस होन जाईल समझते सरवानना माला ओटते सरवानना ग लाई सत्याता ये इल आनि त्या मोले ग ची प्रैक्टिस कराई जाए पुडिल ता साला पन पुडिल शब्द बगू ठीक है ठेंक्यू अने होमवर्क कंप्लेट कराई चाए कमीत कमी एक पेज भरून ग लहेच आए